Hey guys, welcome to the session. आज हम बात करने वाले हैं NCERT class 6 के chapter 6 की। ये Polity की जो सीरीज है वो आगे बढ़ा रहे हैं इसको हम Rural Administration यानी grameen prashasan के बारे में। तो गांव का प्रशासन कैसे चलता है इस चैप्टर में हम उस पर डिस्कस करेंगे। Rural Administration यानी ग्रामीण प्रकाशन प्रशासन। ग्रामीण प्रशासन में जो गांव का प्रशासन देख देखा जाता है तो गांव का जो प्रशासन लेवल है, जैसे गांव के क्या क्या काम हो सकते हैं, पानी वगैरह की उपलब्धता, बिजली वगैरह की उपलब्धता, सड़कों का निर्माण करवाना, भूमि भूमि का जो रिकॉर्ड है वो रखना, छोटे छोटे केसेस को वहीं पे सॉल्व कर देना पाँच सौ रुपये तक के, तो ये सब ग्रामीण प्रशासन में आता है। गांव के लोगों को स्वच्छ पानी की उपलब्धता, वहाँ के लोगों को जो लाइट वगैरह है बिजली की उसकी उपलब्धता, सड़क वगैरह का निर्माण, कुओं का निर्माण, वहाँ पर तालाब वगैरह का निर्माण, पानी का जो पानी के लिए भूमि जो है ज़मीन वगैरह वहाँ पर कृषि भूमि उनका रिकॉर्ड रखना, ये सब काम आते हैं Rural Administration में। अब इनके लिए ग्रामीण प्रशासन बहुत ज़रूरी है। गांव के लेवल पर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट से हम ये उम्मीद करेंगे ग्रामीण लेवल पर इनको इस काम को किया जाए तो बड़ा मुश्किल है। राज्य की सरकार से भी ये उम्मीद की जाएगी कि ग्रामीण लेवल पर ये काम करे तो बहुत मुश्किल है। इस वजह से सरकार के तीन अंग कर दिए गए हैं, सेंट्रल लेवल पर, स्टेट लेवल पर और एक ग्रामीण लेवल पर यानी पंचायत शासन। तो ग्रामीण प्रशासन बहुत ज़रूरी है गांव के विकास के लिए। अब गांव में छोटे मोटे झगड़े होंगे, उनको निपटाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं आएगी, राज्य सरकार नहीं आएगी, उसके लिए पंचायत खुद सुलझाएगी। अब पंचायतों में कोई केस हो गया, झगड़ा हो गया, तो उसके लिए कौन सा पुलिस थाना या कौन सा पुलिस स्टेशन किस क्षेत्र में वो गांव आता है उसको देखा जाएगा। पुलिस स्टेशन में क्या क्या काम होते हैं, कौन कौन से झगड़े सुलझाएंगे, वो सारी चीज़ें ये इसमें हम सीखेंगे। भूमि अभिलेख जो है उनका रख रखाव कैसे कौन करता है, किस तरह से होता है, कैसे उसकी नापजोख होती है, उसका सारा इसमें हम सीखेंगे, इसमें पता लगेगा। और एक नया कानून जो 2005 का हिंदू लॉ में जुड़ा था ज़मीन का, उसके बारे में इसमें हम सीखेंगे। तो ये लेक्चर के स्कोप हैं। गांव में झगड़ा, इस एनसीईआरटी के इस चैप्टर में गांव में क्या झगड़ा होता है उसका सॉल्यूशन कैसे निकलता है, पुलिस स्टेशन का क्षेत्र कौन कौन सा होता है, उसमें क्या क्या काम होते हैं, भूमि के अभिलेख उनका रिकॉर्ड कौन रखता है, एक नया कानून बना है जो हिंदू लॉ में ज़मीन को लेके, हिस्से को लेके, उसके बारे में भी हम सीखेंगे। जब आप ये एनसीईआरटी खोलेंगे बुक में तो मोहन और रघु की एक कहानी मिलेगी। मोहन और रघु दो किसान हैं। रघु अमीर किसान है, इसके पास ज़्यादा ज़मीन है और इसकी जो साख है वो ज़्यादा मजबूती से है, यानी कि इसकी जो पहचान है वो बड़ी बड़ी जगह पर है। मोहन एक गरीब किसान है और मोहन को जब मोहन सुबह सुबह अपने खेत पर पहुंचता है तो देखता है कि रघु ने उसकी जो मेंढ है, यानी कि जो मेड़ बनाई जाती है दो खेतों को डिवाइड करने के लिए, इसको डोल भी बोलते हैं, तो उसने वो काट ली थी उसकी और अपनी ज़मीन बढ़ा ली थी इस तरह से। तो मोहन ने जब उससे बात रखी, पहले तो वो डर रहा था, जब उससे बात रखी तो उसने उसके साथ गाली गलौज की और बाद में उसके साथ मारपीट की। तो इस तरह से कहानी है। जब एनसीईआरटी हम खोलेंगे तो उसके साथ जब मारपीट होती है तो वो थाने जाता है, मतलब लोग उसको लेके जाते हैं, फिर उसको रिपोर्ट लिखी जाती है, रिपोर्ट लिखने में थानेदार आनाकानी करता है। तो इस चीज़, इस कहानी के माध्यम से हम ये समझेंगे कि एक तो हर गांव का एक थाना क्षेत्र होता है, उसी में वो रिपोर्ट कर सकता है अपनी किसी प्रॉब्लम के लिए। फिर उसमें हमने ये भी सीखा इस कहानी से कि जो लोग जो लोग रसूखदार होते हैं, जिनकी पहचान होती है, जो पैसे वाले होते हैं, उनके दबाव में पुलिस थानों में भी रिपोर्ट गरीब आदमी की नहीं लिखी जाती है। तो दो तीन चीज़ हमें यहाँ से सीखने को मिलती है। फिर दूसरा, जो रघु और मोहन के खेत थे उनका रिकॉर्ड किसके पास है? क्या जैसे ये मोहन का खेत है, ये रघु का खेत है, तो इनका जो एरियाज हैं, इनकी जो नक्शे हैं वो किसके पास होंगे? ये लड़ाई की नौबत इनमें क्यों आई? क्या वो दूसरी जगह जाके भी अपना सॉल्यूशन ले सकते थे? अगर थाने में ना जाते तो इसका जो लेखा जोखा है वो पटवारी के पास रहता है, तो वो पटवारी के पास जाके अपना नक्शा लेके आ सकते थे अपनी ज़मीन का, और उससे भी इसका सॉल्यूशन निकल सकता था। जब मोहन के सिर पर और इस पर गंभीर चोट आई थी तो ये डर रहा था थाने में जाने से। कुछ लोगों ने, इसके पड़ोसियों ने उसको तैयार किया और थाने में लेके गए। अब जो रघु था उसने अपना प्रभाव दिखाया और उससे पहले ही थाने में पहुंच गया, जिसकी वजह से उसकी रिपोर्ट नहीं लिखी जा रही थी। रघु ने मोहन की ज़मीन का हिस्सा लिया, यहाँ से इस कहानी पे ये भी सीखेंगे। मोहन की ज़मीन का हिस्सा भी दबाया और ऊपर से उसको मारा भी, फिर थाने में पहुंच के उसकी रिपोर्ट भी नहीं लिखने दी जा रही, जो गांव के लोगों के या मोहल्ले के लोगों के दबाव में बाद में लिखी गई थी उस झगड़े की रिपोर्ट। तो इस कहानी से पता लगता है कि गरीब जो किसान है उसकी सुनवाई कम होती है, गरीब आदमी की सुनवाई कम होती है, और जो रसूखदार लोग होते हैं उनकी सुनवाई ज़्यादा होती है। मोहन है, पुलिस स्टेशन गया और उसके बाद कौन से पुलिस स्टेशन वो गया ये भी मैटर करता है। तो उसके जो एरिया में पुलिस स्टेशन पड़ेगा वहीं पर वो जाएगा। तो इससे सीख मिलती है, जो ग्राम पंचायत है, ग्राम है, वो एक पर्टिकुलर पुलिस स्टेशन के एरिया में आते हैं, वहीं पर वो अपनी रिपोर्ट लिखवा सकते हैं, अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। एक विशेष क्षेत्र का पुलिस स्टेशन होगा। लोग ऐसी घटनाओं की रिपोर्ट करते हैं, झगड़ों की हो, किसी ज़मीन का झगड़ा हो या कोई ऐसा हो, दीवानी या फौजदारी कोई मामला हो, वो रिपोर्ट कर सकते हैं। फिर वहाँ पर जो थानेदार वगैरह होते हैं वो जांच करते हैं और आगे की कार्यवाही करते हैं। जैसे लोगों के दबाव में उसने थानेदार ने रिपोर्ट कर ली इनकी और बाद में जांच करने के आदेश दिए और दो कांस्टेबल वहाँ पर भेजे।
मोहन जो एसएचओ था वहाँ पर, स्टेशन हाउस अधिकारी, उसने रिपोर्ट लिखी। उसके स्टार्टिंग में तो उसने गलत व्यवहार किया मोहन के साथ, लेकिन जब लोग वहाँ पर पहुँचे थानेदार के पास, मोहल्ले वाले, और उन्होंने बताया कि हमारे सामने मोहन को पीटा है और इसको गंभीर चोटें भी आई, अगर हम नहीं पहुँचते तो ज़्यादा चोटें आ सकती थी। उसने उल्टा व्यवहार किया और उसके साथ गलत मामला करके और उसने उस केस को दर्ज करने से इनकार कर दिया, लेकिन बाद में शिकायत दर्ज कर ली गई लोगों के दबाव के कारण। अब इसमें कौन सही था, मोहन सही था या रघु? इस विवाद को कैसे सुलझाया जाएगा, हम किसे सही बताएंगे या कैसे पता लगेगा कौन सही है कौन गलत है? तो इनको सबसे ज़्यादा पता, जो सही सटीक पता लगेगा सही और गलत का, वो पटवारी के पास जाके पता लगेगा, जिसके पास ज़मीन का लेखा जोखा होता है, उसके पास नक्शे होते हैं। तो पटवारी से अगर हम उसके नक्शे लेंगे या भूमि रिकॉर्ड को लेंगे तो वो मिल जाएगा और वहाँ से सबसे सटीक जानकारी मिलेगी। तो पटवारी एक ऐसा अधिकारी है, सरकारी अधिकारी, जो भूमि का रिकॉर्ड रखता है, उनकी माप रखता है, कहाँ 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 पर किसका एरिया कितना है, उसकी सारी रिकॉर्ड जो है पटवारी के पास मिलते हैं। अब पटवारी को अलग अलग एरिया के हिसाब से अलग अलग नाम देते हैं। कहीं इसको लेखपाल भी बोला जाता है, कहीं पटवारी बोला जाता है, कहीं कानून को बोला जाता है। तो ये सारे काम इसी के होते हैं। पटवारी इनके लिए जिम्मेदार होता है। एक से ज़्यादा गांव के कुछ समूह इसके कार्य क्षेत्र में आते हैं, उनकी ज़मीनों का ये पूरा ब्यौरा रखता है, विवरण रखता है। उसमें ये भी ये जानकारी रखता है कि कौन सी फसलें उन जगह पे होती हैं। तो ज़मीनों के ब्यौरे रखना, उन ज़मीन में कहाँ पर कौन सी फसल होती है उनका ब्यौरा रखना, कहाँ पर तालाब है, कहाँ पर कुआं है उनका ब्यौरा रखना, कहाँ पर ये, ये सरकारी बाग वगैरह हैं, सरकारी ज़मीन है उनका ब्यौरा रखना। तो पूरा काम ही सारा पटवारी का होता है। रिकॉर्ड बना के रखता है, इसको खसरा और खतौनी कहते हैं। उनके गांव के रिकॉर्ड को अपडेट करता है। फिर रिकॉर्ड तो बनाएगा बनाएगा, अपडेट भी करेगा हर साल या हर कुछ टाइम के बाद, कि मान लो किसी किसान ने दूसरे को ज़मीन बेच दी, उसका रिकॉर्ड ही रखेगा। किसी ने वहाँ पर कुआं बनाया, किसी ने तालाब बनाया, उसका उसका ब्यौरा भी रखेगा। किस एरिया पे, किस खेत पे कौन सी फसल हो रही है, कितनी हो रही है, सारा रिकॉर्ड पटवारी रखता है। कृषि क्षेत्रों को मापता है, जो कृषि के क्षेत्र हैं, कृषि के जो, जैसे किसी ने दो एकड़ में गन्ना लगाया, किसी ने एक एकड़ में अपना जो है धान लगाया, इन सारी जोतों को ये माप के रखता है। इसमें एक लंबी चैन का यूज़ किया जाता है, जिसको जरीब बोलते हैं। जरीब एक लोहे की चैन की तरह होती है, जरीब इस तरह से जरीब होती है और उसको ये भूमि को मापने में उपयोग करता है जरीब का।
पटवारी भू राजस्व का संग्रह करता है, यानी कि जो टैक्स लेता है, जब जो लोग किसान होते हैं, किसानों से कुछ टैक्स इकट्ठा किया जाता है तो उसका संग्रह पटवारी करता है, उसको पटवारी इकट्ठा करता है। जो उस क्षेत्र में उगाई जाने वाली फसलें हैं उनका ब्यौरा रखता है, उनका संग्रह करता है। तो ये सारे काम पटवारी के होते हैं। तो अगर वो लोग पटवारी से मिल जाएंगे, उसके पास इसका लेखा जोखा मिल जाएगा, तो उससे सारे सॉल्यूशन निकल सकते हैं। इस तरह से एक खसरा होता है, एक ये डॉक्यूमेंट है जिस पे किसान की पूरी डिटेल होती है, इसको खसरा बोलते हैं। इसमें ज़मीन का एरिया पटवारी लिख के रखता है, कितना एरिया है, कितने एकड़ है, कितने बीघा है, और किसके नाम पे है, कौन ओनर है उसका, उसके हस्बैंड या फादर का नाम क्या है, वो इसमें रिकॉर्ड रखता है। अगर ये किसी और को रेंट पे दे दिया गया है तो उसको उसका रिकॉर्ड रखेगा, नहीं दिया है तो नो लिखेगा, दिया है तो उसका नाम लिखेगा। इसमें कौन कौन सी फसल उगाई जाती है ये इसका ब्यौरा रखेगा, कितने एरिया पे कौन सी फसल है इसका ब्यौरा रखेगा, कोई दूसरी फसल है तो उसका भी ब्यौरा रखेगा। अगर कोई ऐसी ज़मीन खाली पड़ी है जिस पर कुछ भी नहीं उगाया जा रहा है तो उसका भी ब्यौरा रखेगा, और इसको फैसिलिटीज़ कौन कौन सी दी जा रही हैं उनका भी ब्यौरा रखेगा। सारे ब्यौरे खसरा में मिल जाते हैं और इसी वजह से ये दस्तावेज जो हैं उसकी किसी किसान की ज़मीन का रिकॉर्ड रखने के लिए ज़रूरी होते हैं। अब रिकॉर्ड जो है अपडेट करना क्यों ज़रूरी है पटवारी को? अगर कोई किसान पहले गन्ना उगा रहा था अपनी पर्टिकुलर ज़मीन में, उसके बाद वो धान उगाने लग जाए तो पटवारी को उसका रिकॉर्ड रखना पड़ता है। पर जो फसल का पैटर्न है वो बदल जाता है तो उसको रिकॉर्ड रखना पड़ता है। कोई अपने यहाँ पर खेत में कुआं खोद रहा है या वहाँ पर जो है कोई तालाब बना रहा है, उसका रिकॉर्ड भी इसको रखना पड़ रहा है, इस वजह से अपडेट करता है। इस तरह से नक्शे बना के रखता है अपने पास। जैसे किसी खेत का नक्शा बनाना हो तो इसमें चिन्ह दिए हुए हैं, यहाँ पर एक लाइन वाली ये बाउंड्री है, यानी कि जितनी भी इस तरह की खींच रही है ये सब बाउंड्री है। किसी खेत का नक्शा रखने के लिए इसने बाउंड्री बना दी। फिर वेल यानी कुआं है, इस तरह से गोल गोल, तो ये कुआं है, यहाँ पर कुआं है इस टाइप से, तो ये इस तरह के नक्शे बना के रखता है कहाँ पर कौन सा कुआं है। ग्रासलैंड है तो ये घास वाला मैदान है, ये इस तरह से बना के रखेगा, ये घास वाले मैदान है। ये कच्चा रोड है और एक पक्का रोड है, तो ये कच्चे रोड को डिनोट कर रहा है, पक्के रोड को कर रहा है, तो इस तरह से नक्शे बना के रखता है। ट्री इस तरह के, यहाँ पर ट्री बना के रखेगा, यहाँ पर पेड़ हैं, इस तरह से मान लो पेड़ पेड़ की जगह। तो पटवारी इस तरह से नक्शे बना के रखता है एक गांव का या किसी के खेत का। फिर इनको अपडेट करता है। जो इस सारी चीज़ों का हेड होता है वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है।
यानी कि कलेक्टर का मतलब कलेक्ट करने वाला होता है, टैक्स कलेक्ट करने वाला। तो टैक्सेस का सारा जो हेड होता है वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है। फिर जैसे एक देश है, मान लो हमारा भारत देश है, भारत को राज्यों में बांटा गया, पहले एक देश है पूरा भारत, फिर उसको राज्यों में बांटा गया, राज्यों को जिलों में बांटा गया, जिलों को फिर तहसीलों में बांटा गया, इसका उपविभाजन करके इस तरह से बटा हुआ है। तो जिला पर जिलाधिकारी होता है, तहसीलों पर तहसीलदार, नायब तहसीलदार होते हैं, फिर पटवारी होते हैं, इस तरह से विभाजन हुआ हुआ है। और ये सारे लोग जो जिलाधिकारी है या उप जिलाधिकारी है, ये पटवारी के माध्यम से सारे अपडेट अपने पास लेते हैं अगर कोई ऐसा केस फंस जाए तो। इसलिए ये पटवारी इनको जवाबदेह होता है। या तहसीलदार वगैरह है तहसील में, वो पटवारी से जवाब मांगता है हर चीज़ के लिए। जो तहसीलदार है तहसील में बैठता है और पूरे तहसील का लेखा जोखा या टैक्स वगैरह से रिलेटेड या अपनी इनकी लैंड वगैरह से, सारी चीज़ों से रिलेटेड सारे अपडेट किससे मांगता है, पटवारियों से। इनसे चेक कराता है, इनसे सारा रिकॉर्ड रखवाता है और इससे ये अपडेट इसको देते हैं। अब ये भी ये सुनिश्चित करते हैं तहसीलदार वगैरह कि पटवारी रिकॉर्ड को सही रखे, गलत गलती ना करे, कहीं ऐसा कोई काम ना कर दे। और ये सुनिश्चित करते हैं कि किसान को आसानी से रिकॉर्ड की एक कॉपी मिल जाए। अगर कोई किसान अपनी खसरा या खतौनी वगैरह का रिकॉर्ड लेने जाता है अपनी ज़मीन का, तो तहसीलदार ये सुनिश्चित करता है कि किसानों को आराम से उपलब्ध हो जाए। तहसीलदार भूमियों का विवाद सुनता है। अगर कहीं ज़मीन का विवाद हो जाए, कहीं किसान की ज़मीन का विवाद या किसी घरेलू ज़मीन का विवाद हो जाए, तो तहसीलदार इस पर सुनवाई करता है, फिर पटवारी से रिकॉर्ड मांगता है और उसके हिसाब से जांच करता है। तो ये सब इस तरह से काम करते हैं। अब जो किसान हैं उनका अधिकार है अपनी एक कॉपी लेने का, अपनी लैंड है, ज़मीन है, उसकी कॉपी प्राप्त करने का इनको अधिकार है। उसमें पूरी इन्फॉर्मेशन होती है, कितना एरिया है, उसके बगल में किसका घर या किसकी ज़मीन है, उसके बगल में कोई रास्ता है, क्या है, कोई लैंड है, इस तरह से पूरा रिकॉर्ड रखते हैं और किसान को ये अधिकार है कि वो अपना रिकॉर्ड ले ले। अब एक नया लॉ आया है, हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005, इसको बोला जाता है हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005। इसमें ओनरशिप राइट, पहले जो 2005 के इस अमेंडमेंट एक्ट से पहले राइट थे ज़मीन के, यानी कि अगर किसी पिता की ज़मीन बांटनी होती थी तो वो सिर्फ बेटों में बांटी जाती थी, लेकिन फिर वो बेटियों में भी बांटे जाने लगी 2005 के इस एक्ट के बाद। यानी कि जितना हिस्सा बेटों का है वो तो नहीं, बेटियों का भी होगा, तो इसमें बराबर हिस्सा इनको दिया जाने लगा। बेटों और बेटियों, लड़के और लड़कियों दोनों के बाद, दोनों के बीच बराबर बराबर बांटा जाने लगा। ये एक लड़की की विश है जिस पे पोएम लिखी गई है कि मुझे भी ज़मीन में हिस्सा मिलना चाहिए इस टाइप से, तो ये पढ़ लेना वैसे। नया लॉ आया 2005 में, हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट। इसमें जो ज़मीन है, पिता की ज़मीन, उसमें अगर बेटी है उसके उनके पास और बेटा भी है तो दोनों में बराबर बराबर बांटी जाएगी, इसका ये मतलब था।
बुक आप पढ़ेंगे तो इसमें एक सुधा की स्टोरी मिलेगी। वो अपनी ससुराल से अपनी माँ का हाथ बटाने के लिए काम करने के लिए आती थी, फिर उसमें उन्होंने उसको हिस्सा दिया। इस तरह से एक मिल जाएगी आपको स्टोरी। तो ये जो हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005, इसकी, इसको भी याद रखना, जिसमें महिलाओं को ज़मीन में बराबर बराबर का अधिकार दिया गया है। तो इस चैप्टर में इतना ही है फ़िलहाल, बाकी आप जो है बुक से पढ़ ही लेंगे। एक तरह की स्टोरी थी, इसको आप ध्यान रखेंगे। बाकी इसमें इतने रखेंगे फ़िलहाल। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है इस वीडियो के। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।